चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड सोमवार एक अपरेल को सीबियाई के स्थापना दिवसकारिकरम में शामिल हुए इस मौके पर आयोजित बीसमी टीपी कोली मेमोरियल लेक्चर में चीफ जस्टिस ने कहा टेकनोलोजी का फाइदा उठाने के जरुवत है हमें एक संस्थादर प्रतिबद्धता विबन विभागों के बीच वित्त तालमेल और नीतियों के आविशकता है सीबियाई के मामलों की धीमी सुनवाई से निपटने के लिए के स्ट्रेटेजी बनानी होगी दूसरा, जजुक की शिकायत रहती है कि उनमें जो बेस्ट होता है उसमें सीबियाई कोट्स में नियुक्त किया जाता है क्योंकि विसंवीदन शील होते है लेकिन धीमी गती से सुनवाई के चलते मामलों के निपटाने की दर भी धीमी हो जाती है तीसरा, बहुत सी विशेश सीबियाई अदालते मौजोदा अदालते हैं सिस्टम में अमूल चूल बदलाव करने के लिए हमें नई टेकनोलोजी एडवांस एक्विपमेंट्स की जरूरत है चौथा, CBI उन अपरादों से निपटती है जो देश के एकनोमी को प्रभावित करते हैं उनका जल्द निपटारा ज़रूरी है जिन पर कानून के गंभीर उलंगन कारोप लगाए गया इससे उनकी जंदिगी और प्रतिष्टा पर चोट पहुँचती है देरी न्याय देने में बाधक बनती है पाचवा, कोवीट के दौरान हमने जबदस्त कनेक्टिविटी देखी वर्चुवल कोट्स और ई-फिलिंग सामने आई इसमें चुनौती यही कि बिना इंटरनेट और टेकनोलोजी की समझ के बिना कैसे काम करेंगे प्रॉपर ट्रेनिंग ज़रूरी है आपको बता दे, डीपी कोली सीबियाई की पहले डिरेक्टर थे धरबनात प्रसाद कोली, 1907 में यूपी में पैदा हुए 1931 में उन्होंने पुलिस सर्विस जॉइन की कोली ने यूपी, मध्य भारत और भारत सरकार में सेवाई दी 1905 में कोली दिली स्पेशल पुलिस स्टैबिश्मेंट के प्रमुख बनाये गए इसका मकसर लोग सेवा में बढ़ते भरष्टाचार पर रोक लगाना था एक अप्रेल 1963 को वे CBI के संस्थापक निदेशुक बने कोली 1968 तक CBI के डिरेक्टर रहे साल 2000 से CBI लगातार डीपी कोली मेमोरियल लेक्शर का आयोजन कर रही और इसमें विबिन्रक शेत्रों के जाने माने लोगों को स्पीच दिने के लिए बुलाया जाता है इसमें शामिल लोग मौजूदा चैलेंजिस, लो इन्फोर्स्मेंट, क्रिमिनल जिस्टिस सिस्टम और क्रिमिनल इन्विस्टिकेशन जैसे विश्यों पर अपनी बात रखते हैं नमस्कार मैं हूँ मानक गुपता और देखके रहिए जूस 24